नमस्कार, अब हम लोग बात करेंगे मसल स्टेटस आफ्टर डेथ। तो मसल्स में क्या-क्या चेंजेस होते हैं और कैसे उसमें प्रोग्रेशन होता है उसके बारे में अब हम लोग बात करेंगे। तो मट-, मसल स्टेटस आफ्टर डेथ ये इस समय हमारा टॉपिक है। इसमें आप देखेंगे RIGOR MORTIS के बारे में, RIGOR MORTIS. लेकिन शुरुआती दौर में हमें RIGOR MORTIS से पहले हमें एक बात और समझना होता है, प्राइमरी रिलैक्सेशन और RIGOR MORTIS के बाद सेकेंडरी रिलैक्सेशन के प्रोसेस को भी समझना है। शुरुआती दौर में पूरी की पूरी मसल्स सॉफ्ट रहती हैं और इस दौरान एक्टिन और मायोसिन सेपरेटेड रहते हैं। तो इस दौरान क्या होता है, एक्टिन और मायोसिन सेपरेटेड रहते हैं, एक्टिन और मायोसिन सेपरेटेड रहते हैं और इस दौरान अभी मसल्स में 100% तक एटीपी की प्रेजेंस रहती है। इस वजह से अभी प्राइमरी रिलैक्सेशन की स्टेट देखने को मिलती है। धीरे-धीरे करके जैसे जैसे एटीपी का डिप्लेशन होता जाता है, एटीपी का डिप्लेशन होता जाता है, जब ये घट करके नॉर्मल सिचुएशन का 85% लेवल पहुंच जाता है, यानी करीब 15% तक कम हो गया, तो उस समय पहली बार मसल्स में stiffness शुरू हो जाती है। मसल्स अब क्या हो गए, स्टिफ होना शुरू हो जाते हैं, जिसे RIGOR MORTIS कहते हैं। ये शुरू होता है और मैक्सिमम stiffness आपको जब ये गिर करके 15% ऑफ नेचुरल वैल्यू का हो जाता है तो उस समय ये हाईएस्ट पीक तक RIGOR MORTIS पहुंच चुका होता है। और उसके बाद जो लास्ट स्टेज होती है उसमें क्या होता है, उसमें होती है मसल्स धीरे-धीरे करके प्यूट्रिफाई होगी, डिकम्पोज होगी। तो इसमें क्या होता है, प्रोटीन का लॉस होने की वजह से अब लाइसिस होता है, मसल्स की लिसिस शुरू हो जाती है। इसलिए RIGOR MORTIS के बाद अगले स्टेप में सेकेंडरी रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। तो मस्कुलर टिश्यू में कौन-कौन से चेंजेस देखने को मिले, प्राइमरी रिलैक्सेशन, दूसरा RIGOR MORTIS, तीसरा सेकेंडरी रिलैक्सेशन। अगर आपने फिजियोलॉजी में पढ़ा होगा तो वहां से इस चीज को रिलेट कर सकते हैं। RIGOR MORTIS में जो हार्डनेस होती है, जो stiffness होती है, वो क्यों होती है? एक्चुअल में क्या होता है, एटीपी की आवश्यकता होती है एक्टिन मायोसिन की बॉन्डिंग को ओपन करने के लिए। याद है आपको, मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो फिर से रिलैक्स होने के लिए एटीपी की जरूरत होती है। मस्कुलर फिजियोलॉजी में बात पढ़े हुए हम, एटीपी की एनर्जी के बाद ही एक्टिन मायोसिन का कॉम्प्लेक्स फिर से रिलैक्स स्टेट में आता है, वो एक दूसरे से अलग हो पाते हैं, उसके लिए एटीपी की एनर्जी की जरूरत पड़ती है। अगर वो नहीं मिल रहा है तो एक्टिन मायोसिन का कॉम्प्लेक्स एक दूसरे से अलग नहीं हो पाएगा और अलग ना हो पाने की वजह से ये RIGOR MORTIS की कंडीशन हमें देखने को मिलती है। तो यहां पर हम किस चीज पर ज्यादा फोकस करेंगे, सेक्शन में हम ज्यादा से ज्यादा बात करेंगे RIGOR MORTIS की, लेकिन प्राइमरी रिलैक्सेशन से अपनी बात शुरू करेंगे जो इमीडिएटली आफ्टर डेथ ये घटना होती है। और उसके बाद हम देखते हैं RIGOR MORTIS के बारे में। RIGOR MORTIS के बारे में काफी डिटेल में हमें बात करनी है, जिसमें stiffening and shortening of muscles देखने को मिलता है। और ये कब होता है, प्राइमरी रिलैक्सेशन के बाद अगली स्टेप होती है। सवाल यह भी है कि प्राइमरी रिलैक्सेशन या प्राइमरी जो फ्लैसिडिटी, सॉफ्टनेस होती है वो कितने समय तक रहती है, तो शुरुआती एक से दो घंटों के बीच में वन टू टू आवर्स तक रहता है। तो प्राइमरी फ्लैसिडिटी या प्राइमरी रिलैक्सेशन ये पहली घटना होती है जो शुरुआती वन टू टू आवर्स तक रहेगा। उसके बाद RIGOR MORTIS जो लंबे समय तक चलेगा। उसके बाद तीसरी घटना होती है सेकेंडरी रिलैक्सेशन की। तो प्राइमरी फ्लैसिडिटी या प्राइमरी रिलैक्सेशन, सेकेंडरी फ्लैसिडिटी या सेकेंडरी रिलैक्सेशन के बीच में डिफरेंस क्या है? यहां पर अभी हंड्रेड परसेंट एटीपी है, जबकि यहां पर आप देख रहे हैं RIGOR MORTIS के बाद ये स्टेट है। अब एटीपी की तो भूल ही जाइए, यहां पर क्या है, मसल्स के डिकम्पोजिशन की वजह से सेकेंडरी रिलैक्सेशन होता है। तो बात करते हैं एक बार फिर से प्राइमरी फ्लैसिडिटी की। यहां पर सारी की सारी मसल्स रिलैक्स्ड स्टेट में होती हैं और शुरुआती वन टू टू आवर्स तक ये कंडीशन परसिस्ट करता है। इस दौरान अभी सोमैटिक डेथ हुआ होने की कंडीशन रहती है, सोमैटिक डेथ की सिचुएशन होती है। इसी घटना के दौरान जब ये प्राइमरी फ्लैसिडिटी हो रही होती है तो एक बहुत ही स्पेशल टर्म यहां पर लिया जाता है, वो है कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग। कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग ये क्या है? कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग किसे कह सकते हैं? तो loss of skin and muscle elasticity को हम कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग कहते हैं। जब प्राइमरी फ्लैसिडिटी होती है, बॉडी अगर फ्लैसिड पोजीशन प्राइमरी फ्लैसिडिटी वाले जोन में है, यानी शुरुआती वन टू टू आवर्स के भीतर जब मसल्स अभी प्राइमरी फ्लैसिडिटी की कंडीशन में है और बॉडी सुपाइन पोजीशन में अगर लेटी हुई है, तो आप देखेंगे जो बटॉक्स के, काफ्स के या शोल्डर्स के जो मसल्स होते हैं वो फ्लैट हो जाते हैं। कैसे? आप समझ सकते हैं मसल्स यहां पर अभी शुरुआती दौर में सॉफ्ट रहेगा, इसीलिए evacuation of blood by compression of veins and loss of muscles elasticity, जिसे हम कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग कहते हैं। तो इस घटना के बारे में भी पता होना चाहिए। शुरुआती वन टू टू आवर्स के भीतर ये घटना भी होती है जिसमें muscles in contact with surface वो क्या होते हैं, फ्लैटन हो जाते हैं, जिसे हम कॉन्टैक्ट फ्लैटनिंग कहते हैं। इसके बाद RIGOR MORTIS, RIGOR MORTIS जिसमें stiffness होती है, स्टिफनिंग ऑफ मसल्स, जो कि आप समझ सकते हैं थोड़ी सी शॉर्टनिंग के बाद एक्टिन और मायोसिन के बीच का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो कपलिंग होती है, उसको हटाने के लिए, वापस रिलैक्स मोड में लाने के लिए एटीपी की एनर्जी की जरूरत पड़ती है, वो यहां पर नहीं हो पाता, इस वजह से दिक्कत होता है। तो आप जानते हैं एटीपी की डिप्लीशन की वजह से यह घटना घटती है। ये कब शुरू होगा? तो आप समझ सकते हैं डेथ के वन आवर के बाद, चूंकि वन टू टू आवर्स जो शुरुआती दौर होता है वो किसका होता है, वो शुरू होता है जो शुरुआती एक से दो घंटे का समय होता है, प्राइमरी फ्लैसिडिटी का होता है। और इसमें क्या होता है, इसमें शुरुआत एक घंटे या दो घंटे के बाद ये शुरू होगा RIGOR MORTIS का, और ये धीरे-धीरे करके क्या होगा, ये करीब करीब 36 आवर्स में ये डिसअपियर होना शुरू हो जाता है। तो क्या होता है, इसमें रूल ऑफ ट्वेल्व के बारे में हम बात करेंगे। तो यहां पर रूल ऑफ 12 क्या कहता है उसके बारे में थोड़ा सा जान लें। रूल ऑफ 12 के अकॉर्डिंग शुरुआती घटना क्या होती है, शुरुआती अगर अप्रोक्सीमेटली 1 टू 2 आवर्स के बाद ये शुरू हो जाता है, राइगर शुरू हो जाता है, और इसमें आईलिड्स, जॉ सबसे पहले स्टिफन होना शुरू हो जाते हैं, और इसमें आप देखेंगे आईलिड्स, जॉ, उसके बाद फेशियल मसल्स, फिर नेक, थोरैक्स, इस तरीके से करके इसमें इन्वॉल्वमेंट होता है। आप देखेंगे दो घंटों के बाद ये क्या होगा, centre of the body stiffen होना शुरू हो जाते हैं। तो मतलब आईलिड्स और जॉ से ये शुरू होती है घटना आगे बढ़ती है, और 12 आवर्स के आसपास तक अगर आप देखें तो शुरुआती 12 आवर्स में ये अपीयर हुआ। कुछ इस तरीके से कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या हुआ, शुरुआती 12 आवर्स में ये अपीयर होना शुरू हुआ और कंप्लीट कब हो गया, ये कंप्लीट हो जाता है 12 आवर्स तक। ये 12 आवर्स तक क्या हो जाता है, राइगर कंप्लीट हो जाता है। फिर क्या होगा, अगले 12 आवर्स तक ये परसिस्ट करता है। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर आप बात करें यहाँ पर अगला 12 आवर, इस तरीके से इसमें बात कही जाती है कि अगले 12 आवर में ये कुछ इस तरीके से समझेंगे, शुरुआती 12 आवर्स में ये क्या हुआ, डेवलप हुआ, डेवलप हुआ, उसके बाद ये परसिस्ट करता है अगले 12 आवर्स तक। ये क्या करता है, परसिस्ट करता है और धीरे-धीरे लास्ट के जो 12 आवर्स होंगे यानी 36 आवर्स तक ये क्या होता है, धीरे-धीरे राइगर का लॉस होना शुरू हो जाता है। तो आप ये इस तरीके से याद रखेंगे, रूल ऑफ 12 का मतलब ये है कि लास्ट में जो 12 आवर्स होते हैं उनमें धीरे-धीरे ये, अब आप समझ सकते हैं ना, डिकम्पोजिशन की प्रोसेस भी लगातार शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर स्लोली लॉस ऑफ राइगर शुरू हो जाता है। अगर आप देखें तो यहाँ पर स्मॉल मसल्स में राइगर का लॉस होना सबसे पहले शुरू होता है और उसके बाद यहाँ पर ये चीजें आगे चल करके बिगर मसल्स में इन्वॉल्व करती हैं और बाद में चल करके 36 आवर्स के बाद, मैंने आपको बताया था ना कि परसिस्ट करता है, यानी आप देख लें 12 से लेकर के 24 आवर्स के बीच तक ये परसिस्ट करता है। उसके बाद तो धीरे-धीरे ये स्लोली स्लोली ये राइगर का लॉस होना शुरू हो जाता है और 36 आवर के बाद आप कह सकते हैं राइगर डिसअपियर होना शुरू हो जाता है। तो 36 आवर्स के बाद ये राइगर डिसअपियर होने लगता है और मसल्स रिलैक्स मोड में जाने लगती हैं। इस पूरे के पूरे इवेंट्स में सिर्फ और सिर्फ हमें यही जानना है कि राइगर शुरू हुआ, परसिस्ट किया और उसके बाद लॉस हो जाता है। यहां पर अगर देखा जाए तो ऑर्डर ऑफ अपीयरेंस क्या होगा उसको एक बार समझ लेते हैं। तो इसमें ऑर्डर ऑफ अपीयरेंस, इसमें निस्टेंस रूल, निस्टेंस रूल्स के बारे में देखना होगा। ये सभी के सभी मसल्स में एक साथ स्टार्ट नहीं होता है। इस बात को ऑब्जर्व किया था निस्टेंस ने और उन्होंने कहा कि ये जो घटना होती RIGOR MORTIS की, ये सभी मसल्स में एक साथ शुरू नहीं होती है। तो होता क्या है, इन सारी चीजों को बताया और इसको और ज्यादा डिफाइन किया शैप्रियो ने। शैप्रियो ने 1950 में बताया कि RIGOR MORTIS ये एक्चुअल में उस समय मसल्स की फिजियोलॉजी के बारे में बहुत कुछ जानकारी नहीं थी, इसलिए इसमें थोड़ा सा कंट्रोवर्सीज था। इन्होंने कहा कि सारे मसल्स एक साथ RIGOR MORTIS स्टार्ट नहीं होता है। शैप्रियो ने 1950 में इनसे अलग कहा, उन्होंने कहा कि नहीं, RIGOR MORTIS तो होता एक ही साथ है, लेकिन छोटी मसल्स में इसका इफेक्ट जल्दी आता है और जो लार्जर मसल्स होती हैं उनमें इसका इफेक्ट देर से आता है। बात ठीक भी लगती है कि जो स्मॉलर मसल्स होंगे उनमें stiffness जल्दी देखने को मिलेगा, जो बड़े साइज के होंगे उनमें ये प्रोसेस कंप्लीट होने में टाइम लगता है। तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, निस्टेंस ने जो कहा कि सारे मसल्स में एक साथ स्टार्ट नहीं होता है, जबकि इन्होंने कहा कि नहीं, सारे में स्टार्ट तो एक ही साथ होगा, लेकिन स्मॉलर मसल्स में इफेक्ट जल्दी देखने को मिलेगा। अब इवेंट्स कैसे बढ़ते हैं, तो ये देखा गया है कि ये घटना सबसे पहले इनवॉलंटरी मसल्स मायोकार्डियम में शुरू हो जाती है हाफ एन आवर में, और उसके बाद वॉलंटरी मसल्स को इन्वॉल्व कर। तो यहां पर देखा गया है कि, अ, अगर आप कहें तो इसमें देख सकते हैं कि इनवॉलंटरी मसल्स पहले इन्वॉल्व होती हैं और उसमें मायोकार्डियम पहले इन्वॉल्व होता है, वॉलंटरी मसल्स उसके बाद इन्वॉल्व होती है। उनका सीक्वेंस क्या होगा, तो इसमें आईलिड्स, पहले इन्वॉल्व होता है, उसके बाद नेक, फिर लोअर जॉ। यहाँ पे कंट्रोवर्सीज हैं, कुछ लोग अलग तरीके से मानते हैं, कुछ लोग मानते हैं आईलिड्स, उसके बाद लोअर जॉ, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आईलिड्स के बाद नेक। तो हमें यही सीक्वेंस मानना है, आईलिड, नेक, जॉ, फिर उसके बाद फेशियल मसल्स, फेशियल मसल्स के बाद चिक, चेस्ट के मसल्स, चेस्ट के लेवल पर ये जाएगा और उसके बाद अपर लिम्ब को इन्वॉल्व करता है, फिर एब्डोमेन, फिर लोअर लिम्ब, सबसे लास्ट में फिंगर एंड टोज तक ये पहुंच जाता है। तो इस तरीके से ये घटना आगे की ओर बढ़ती है। तो ये, अ, डाउनवर्ड प्रोग्रेशन को ऑब्जर्व किया था निस्टन ने, और इन्होंने downward progression of rigor mortis के बारे में करीब 1812 के दौरान बताया था। 1812 के दौरान इन्होंने इसकी जानकारी दिया था और उन्होंने ये सीक्वेंस पढ़ा और उन्होंने बताया था, इस चीज को ऑब्जर्व किया था। और उसमें उन्होंने कहा था कि आईलिड्स के मसल्स जो आप अपीयर कर सकते हैं, जो देख सकते हैं, वो आईलिड्स के मसल्स में सबसे पहले होता है। अगर मायोकार्डियम की बात करें वो हमें दिखेगा नहीं, लेकिन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से हम इस बात को कह सकते हैं। आईलिड्स के बाद नेक, नेक के बाद लोअर जॉ, लोअर जॉ के बाद फेस, और इस तरीके से और आप कह सकते हैं। और जब RIGOR MORTIS डिसअपियर होता है तो भी इसी सीक्वेंस में होता है। इस बात का क्या मतलब अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, एक बार रिकॉल कर लेते हैं इन सारे प्रोग्रेशन को और इसमें ये शुरुआत कैसे होती है उन सारी चीजों को तेजी से कवर करेंगे। तो एटीपी का डिप्लीशन जब 85% तक हो जाता है तो उस समय RIGOR MORTIS stiffness शुरू हो जाती है। यानी पहले नॉर्मल कंडीशन में अगर 100% एटीपी है तो ये घट करके 85% तक हो जाता है, और जब एटीपी गिर करके 15% तक हो जाता है तो उस समय तक मैक्सिमम stiffness डेवलप हो चुकी होती है, यानी RIGOR MORTIS अपने पीक पर होता है। और इस मामले में लैक्टिक एसिड, चूंकि अब आप समझ सकते हैं कि एटीपी है नहीं तो लैक्टिक एसिड का कंसंट्रेशन भी बढ़ेगा, वो भी इसमें मदद करता है। RIGOR MORTIS के बारे में हम लोगों ने क्या देखा, मसल्स स्टिफ होंगी और इनवॉलंटरी और वॉलंटरी दोनों ही ग्रुप ऑफ मसल्स इन्वॉल्व होंगे। इसमें सबसे पहले मसल्स कौन सी इन्वॉल्व होती है, मायोकार्डियम इन्वॉल्व होती है। तो यहां पर पहली इनवॉलंटरी मसल्स कौन सी इन्वॉल्व होती है, मायोकार्डियम इन्वॉल्व होती है। वॉलंटरी मसल्स के लिए डाउनवर्ड प्रोग्रेशन का रूल बताया किसने, निस्टेंस ने बताया था। उनके मुताबिक क्या हुआ, सबसे पहले ये घटना कहां पर देखने को मिलती है, आईलिड मसल्स में देखने को मिलती है। तो वॉलंटरी मसल्स में डाउनवर्ड प्रोग्रेशन के बारे में किसने बताया, निस्टेंस रूल के अकॉर्डिंग हम चलते हैं। और इसमें इवेंट्स क्या होंगे, आईलिड्स, फिर जॉ, जॉ के बाद आईलिड्स के बाद नेक, नेक के बाद जॉ, जॉ के बाद फेशियल मसल्स, फिर चेस्ट, और उसके बाद ये डाउनवर्ड प्रोग्रेशन चलता रहता है। और आपको मैंने बताया RIGOR MORTIS के प्रोग्रेशन में शुरुआती 12 आवर्स लग जाते हैं, उसके बाद अगले 12 आवर्स तक ये क्या करता है, ये, अ, शुरुआती 12 आवर्स लग जाते हैं सारे पार्ट्स तक पहुंचने में, उसके बाद ये परसिस्ट करता है अगले 12 आवर्स में। और इसके बाद मैंने आपको बताया कि लास्ट के जो 12 आवर्स होंगे उसमें ये धीरे-धीरे डिसअपियर होना शुरू हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि इसमें धीरे-धीरे अब डिकम्पोजिशन शुरू हो जाएगा, सेकेंडरी रिलैक्सेशन की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। तो इसे हम रूल ऑफ 12 कहते हैं। तो अब हम लोग बात करेंगे कुछ फैक्टर्स के बारे में जो RIGOR MORTIS को प्रभावित करती हैं। तो इसमें एज पहला फैक्टर होगा, एज। तो देखा गया है कि बच्चों में, बच्चों में या ओल्ड एज के लोगों में यह जल्दी से शुरू होता है, जल्दी से शुरू होता है। और एक बात ध्यान रखना है कि जब कभी भी RIGOR MORTIS का ऑनसेट अर्ली होता है तो ड्यूरेशन भी शॉर्टर हो जाता है। तो आप देखेंगे जब कभी भी RIGOR MORTIS किसी मामलों में अगर अर्ली हो रहा है तो ड्यूरेशन क्या होता है, उसका शॉर्टर होता है। ये बात ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, नेचर ऑफ डेथ के बारे में बात करेंगे। नेचर ऑफ डेथ के बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इसमें एग्जॉशन या वास्टिंग की कंडीशन में, जैसे आप ऐसे मामले में जिसमें कह सकते हैं कि एग्जॉशन या फिर वास्टिंग की कंडीशन, वास्टिंग की कंडीशन यानी कॉलरा जैसे मामले या कैंसर या ट्यूबरक्लोसिस जैसे मामलों में या वायलेंट डेथ जैसे मामलों में क्या होता है, ऑनसेट ऑफ रिजिडिटी जल्दी होती है और ड्यूरेशन भी शॉर्टर होता है। जबकि एस्फिक्सियल डेथ में आप कह सकते हैं कि जब ये अपीयर लेट होता है तो ये डिसअपियर भी लेट होता है। इस बात को लेकर के बात कहा जाता है, जैसे एस्फिक्सियल डेथ में ऑनसेट डिलेड होता है तो ऑनसेट अगर डिलेड है तो डिसअपियर भी लेट में होगा। इसी तरीके से आप एक और एग्जांपल ले सकते हैं कि अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जैसे वाइड स्प्रेड बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जैसे सेप्सिस है, तो ऑनसेट क्या होगा, ऐसे मामलों में ऑनसेट काफी रैपिड होता है। ऐसे मामलों में ऑनसेट क्या होता है, काफी रैपिड होता है। तो अगर रैपिड है, जल्दी है, अपीयरेंस जल्दी होगा तो डिसअपियरेंस भी जल्दी होगा। अगर RIGOR MORTIS अपीयर होगा लेट तो डिसअपियर भी लेट होगा। तो रूल ऑफ ट्वेल्व के बाद हमें कंडीशन देखनी है कि कब RIGOR MORTIS जल्दी अपीयर होगा, जल्दी खत्म होगा, कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसमें लेट में अपीयर होगा और लेट में डिसअपियर भी होगा। तो एक कंडीशन है, रूल्स या एक जनरल ऑब्जर्वेशन है कि कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जहां पर स्ट्रगल या फिर एग्जॉशन अगर हो रहा है तो एटीपी का यूटिलाइजेशन ज्यादा से ज्यादा हो जाएगा। ऐसे मामलों में, ऐसे मामलों में क्या होता है, RIGOR MORTIS जल्दी अपीयर होता है। तो कन्वल्जन, टिटनेस, आप समझ सकते हैं अगर एटीपी नहीं है तो एटीपी नहीं होना ही तो इस कंडीशन को एक्सेलरेट करता है, तो कन्वल्जन हो गया जहां पर एटीपी ऑलरेडी यूटिलाइज हो चुकी है। टिटनेस, स्ट्राइकनिन, स्टेटस एपिलेप्टिकस जैसे मामलों में, हालांकि स्ट्राइकनिन इसका एक्सेप्शन रहेगा, ध्यान में रखना है, लेकिन आमतौर पर क्या होता है, एटीपी का अगर यूटिलाइजेशन हो चुका है जैसे कन्वल्जन, टिटनेस, स्ट्राइकनिन पॉइजनिंग या स्टेटस एपिलेप्टिकस के मामलों में आप क्या देखते हैं, एटीपी यूटिलाइज हो गया है तो RIGOR MORTIS जल्दी एटीपी, अ, अपीयर हो जाना चाहिए। तो RIGOR MORTIS इसमें जल्दी अपीयर हो जाता है। इन सभी में RIGOR MORTIS जल्दी अपीयर होता है। अब रूल मैंने आपको क्या बताया, जनरल ऑब्जर्वेशन क्या बताया कि अगर अपीयर जल्दी हुआ तो डिसअपियर भी जल्दी होगा, लेकिन स्ट्राइकनिन के साथ देखा गया है कि ये अपीयर तो जल्दी होता है लेकिन डिसअपियर लेट में होता है। अपीयर जल्दी में होता है लेकिन डिसअपियर लेट होता है, वरना कन्वल्जन, टिटेनस या स्ट्राइकनिन पॉइजनिंग, स्टेटस एपिलेप्टिकस जैसे मामलों ऑनसेट की बात करें तो एटीपी चूंकि यूटिलाइज हो चुका है तो इसलिए ये जल्दी स्टार्ट हो जाता है। तो स्ट्राइकनिन डिसअपियर लेट होता है, वरना एटीपी कहीं पर भी अगर लॉस होगा तो जल्दी से जल्दी वो अपीयर हो जाता है। इसी तरीके से क्रोनिक वास्टिंग डिजीज जिसमें मसल्स की आप समझ सकते हैं कंडीशन ठीक नहीं रहती है, मैलिग्नेंसी, कॉलेरा, ट्यूबरक्लोसिस जैसे मामलों में या फिर हॉट एनवायरनमेंट में एटीपी का डिप्लेशन जल्दी होता है और ऐसे मामलों में RIGOR mortis जल्दी अपीयर होता है और जल्दी डिसअपियर भी हो जाता है। अब कुछ ऐसी कंडीशंस जहां पर RIGOR mortis अपीयर लेट होगा और डिसअपियर भी लेट होगा, कुछ ऐसी कंडीशंस के बारे में हम बात करेंगे। तो लेट में अपीयर हो रहा है और डिसअपियर भी लेट होगा, तो ऐसा कब पॉसिबल है? तो ऐसा sudden death of healthy peoples में, जिसमें हैंगिंग के मामलों में या डीकैपिटेशन के मामलों में ऐसा हो सकता है। कार्बन मोनोऑक्साइड, मरकरी के पॉइजनिंग में आप देख सकते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड या मरकरी के पॉइजनिंग में या आर्सेनिक पॉइजनिंग में या फिर कोल्ड एनवायरनमेंट में एटीपी का डिप्लीशन स्लोली होता है, इस वजह से एटीपी का लॉस नहीं होता है। अगर एटीपी का लॉस नहीं हो रहा है, एटीपी का लॉस होना ही RIGOR mortis को डेवलप कराता है। इसमें क्या होगा, ऑनसेट डिलेड होगा और परसिस्ट भी लेट तक करता है। अब एक और कंडीशन के बारे में हम बात करेंगे जिसमें RIGOR mortis अर्ली अपीयर होता है और लंबे समय तक परसिस्ट करता है। हालांकि जनरल ऑब्जर्वेशन क्या है, अर्ली होगा तो अर्ली ही डिसअपियर भी होगा, लेकिन इसमें लंबे समय तक रहता है। तो मैंने स्ट्राइकनिन की पॉइजनिंग के अलावा कुछ और कंडीशंस हैं, कार्बोलिक एसिड ड्राउनिंग और स्ट्राइकनिन तो है ही। तो इतने नाम आपको याद रखना है, कौन कौन से, कार्बोलिक एसिड ड्राउनिंग और स्ट्राइकनिन की पॉइजनिंग। अब कुछ ऐसे कंडीशंस जिसमें RIGOR mortis कभी भी अपीयर नहीं होता है, तो कुछ कंडीशंस हैं जैसे सेप्टिसेमिया या फिर डेड बॉर्न, किसी ऐसे डेड बॉर्न कोई बेबी है जिसका विद इन सेवन मंथ में, अगर within seven month of gestation अगर किसी न्यू बॉर्न बेबी जो डेथ, डेथ के साथ अगर आ रहे हैं और वो within seven months of gestation में होंगे तो मसल्स अभी उस लेवल की नहीं होंगे कि उसमें RIGOR mortis डेवलप हो सके। तो इस तरीके से RIGOR mortis कभी भी dead born birth within seven month of gestation या सेप्टिसेमिया के मामलों में भी हमें देखने को नहीं मिलता है। तो अब हम लोग कुछ ऐसे कंडीशंस के बारे में बात करेंगे जो RIGOR mortis को स्टिमुलेट करते हैं। तो कंडीशंस स्टिमुलेटिंग RIGOR mortis, तो कंडीशंस स्टिमुलेटिंग RIGOR mortis, तो इसमें कौन-कौन सी कंडीशंस हैं RIGOR mortis को जो स्टिमुलेट करती हैं? तो इसमें है हीट स्टिफनिंग, दूसरा है कोल्ड स्टिफनिंग, तीसरा है कैडेवरिक स्पाज्म। ये तीन ऐसी कंडीशंस हैं जिनके बारे में हमें स्टडी करना है। उसके बाद हम आगे जानते हैं सेकेंडरी रिलैक्सेशन की एक स्टेज होती है जो आगे हमें बात करना है, जो मसल्स के डिकम्पोजिशन की वजह से एक बार फिर से मसल्स फ्लैसिड हो जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारे बाद, बाद की चीज़ें हैं, अभी हमें समझना है उन कंडीशंस को जो RIGOR mortis को स्टिमुलेट करती हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे हीट स्टिफनिंग की। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हीट स्टिफनिंग की। हीट स्टिफनिंग में क्या होता है, इसमें बॉडी को अगर किसी इंटेंस टेम्परेचर के टच में अगर चला जाए मोर देन 65 डिग्री सेल्सियस, तो क्या होगा, मस्कुलर जो प्रोटीन्स होंगी वो डीनेचर्ड और कोआगुलेट हो जाएंगे, जिसके कारण मस्कुलर शॉर्टनिंग हो जाएगा। ये कब देखने को मिलेगा, ये इस तरीके की हीट स्टिफनिंग कब देखने को मिलती है, जब 65 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा डीनेचुरेशन और कोआगुलेशन की कंडीशंस जो burning, high voltage, electrocoagulation, सॉरी इलेक्ट्रोक्यूशन और फॉलिंग इनटू हॉट लिक्विड जैसे कंडीशंस में देखने को मिलेगा। इसमें पोस्चर में चेंजेस देखने को मिलेंगे, खासतौर पर फ्लेक्शन ऑफ लिम्ब जैसी कंडीशंस हमें देखने को मिलेगी। तो इसमें क्या होता है, स्पेशली फ्लेक्शन ऑफ लिम्ब जैसी कंडीशंस हम स्पेशली ऑब्जर्व करते हैं और नॉर्मल RIGOR MORTIS जैसी कंडीशंस यहां पर देखने को नहीं मिलती है। तेजी से होगा, जल्दी से होगा, क्योंकि स्टिमुलेट हो जाएगा। अगर अचानक से गर्म एनवायरनमेंट में चला गया तो प्रोटीन अचानक से जो नॉर्मल प्रोसेस होनी चाहिए उसको बाईपास कर जाती है। ये पॉइंट इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एम्स में हीट स्टिफनिंग को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया है। एम्स में इस पर क्वेश्चन बना है, इसलिए इसको जानना जरूरी है। इसके बाद हम बात करेंगे उन कंडीशंस की जो RIGOR MORTIS को स्टिमुलेट करते हैं। तो कंडीशंस स्टिमुलेटिंग RIGOR MORTIS, तो इसमें क्या होता है, कोल्ड स्टिफनिंग की कंडीशंस होती है। कोल्ड स्टिफनिंग की कंडीशन जो बॉडी एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में अगर चला जाए तो भी ये चीजें होती हैं। तो सब जीरो टेम्परेचर यानी माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से नीचे सब जीरो टेम्परेचर पर जाते हैं तो टिश्यू फ्लूइड का सॉलिडिफिकेशन हो जाता है। इस दौरान भी हम देखेंगे सबक्यूटेनियस फैट और मसल्स का सॉलिडिफिकेशन हो जाने के कारण या फिर, अ, जो साइनोवियल फ्लूइड की फ्रीजिंग हो जाने के कारण यहाँ पर RIGOR MORTIS स्टिमुलेट हो जाता है। यहाँ पर एक और भी कंडीशन है जो स्टिमुलेट करती है RIGOR MORTIS को, जो कैडेवरिक स्पाज्म की कंडीशन होती है। तो कैडेवरिक स्पाज्म ये क्या कंडीशन है, कैडेवरिक स्पाज्म, इस पर भी क्वेश्चन पूछा गया है। जो कोल्ड स्टिफनिंग हमने पढ़ा वो भी एम्स का क्वेश्चन रहा। कैडेवरिक स्पाज्म जिसमें आप देखेंगे कुछ ऐसी कंडीशंस जिसमें अचानक से डेथ हो जाती है। तो इसमें क्या होता है, जैसे इंटेंस इमोशंस की वजह से न्यूरोजेनिक कोई ऐसे मामले जिसमें एड्रीनोकॉर्टिकल एग्जॉशन हो जाए, जो एटीपी की सिंथेसिस ना होने दे, कोई भी ऐसा कारण जहां पर एटीपी की सिंथेसिस ना होने पाए। या फिर आप एम्स में इसी बात को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया था, कैडेवरिक स्पाज्म को लेकर के पूछा गया था, जब कोई group of muscles dead body की वो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन में रहे तो स्पाज्म की कंडीशन है। तो इसमें क्या, और वो भी डेथ से पहले ही कॉन्ट्रैक्शन में चली जाए, डेथ से पहले ही कॉन्ट्रैक्शन में चली जाए, प्रायर टू डेथ अगर वो कॉन्ट्रैक्शन में चली गई, और आप जानते हैं डेथ के बाद तो RIGOR MORTIS होना ही है। तो इस तरीके से कंफ्यूजन बना रहता है कि लंबे समय तक स्टिफनिंग आप समझ सकते हैं बना रहेगा। तो इस तरीके का ऐसे कंडीशन जो डेथ के बाद भी बना रहेगा, और ऐसे मामलों को हम कहते क्या है, ये होता क्या है, तो इसे हम कैडेवरिक स्पाज्म की कंडीशन कहते हैं, जिसमें group of muscles in state of strong contraction और वो भी डेथ से थोड़ा पहले ही हो जाए और वो डेथ के बाद तक बना रहे, इसको हम कैडेवरिक स्पाज्म कहते हैं। तो ये rare form of muscular rigidity है जो at the moment of death इस तरह की कंडीशंस होती हैं और ये RIGOR MORTIS तक बढ़ता जाएगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि RIGOR MORTIS के साथ इसको जोड़ करके देखने की वजह से ऐसा माना जाता है कि लंबे समय तक RIGOR MORTIS वहां पे हो गया है। तो ये कंडीशन कैडेवरिक स्पाज्म की कहां पर देखने को मिलती है? कोई भी ऐसी घटना जिसमें अचानक से अचानक से इमोशनल इवेंट्स हुए हों, जैसे यहां पर कोई पर्सन डूब रहे हों तो अचानक से वहां पर ऐसे इवेंट्स होते हैं जहां ग्रास या वीड्स हाथ में एक बार आ गई और वो फंसी की फंसी रह जाती हैं। इसी तरीके से हम देख सकते हैं वॉलंटरी मसल्स में वेपन्स हाथ में हो और उसी समय गोली लग जाने से या कुछ ऐसी घटना हो जिसकी वजह से अगर डेथ होता तो वॉलंटरी मसल्स का स्पाज्म हो जाता है और उसके बाद पर्सन की डेथ हो जाती है। तो ये एंटी मॉर्टम साइन होता है, मतलब ये कि डेथ से पहले ही होता है, ये एंटी मॉर्टम साइन होता है जिसमें आप समझ लें कि हाथ में वीड हो गया या फिर वेपन हो गए और उसके तुरंत ही बाद पर्सन की डेथ हो जाती है और उस समय जिस समय एंटीमॉर्टम ये फाइंडिंग होती है जिसमें स्पाज्म, कैडेवरिक स्पाज्म की कंडीशन होती है और इसमें प्राइमरी रिलैक्सेशन का फेज हमें देखने को नहीं मिलता है। और आप समझ सकते हैं पर्सन के डूबने के दौरान या फिर गोली चल रहा हो तो उस समय इंटेंस इमोशनल कुछ ऐसी कंडीशंस हुई जिसने एड्रीनोकॉर्टिकल एक्सर्शन वहां पर कुछ इस तरीके से होता है कि वो एटीपी की रीसिंथेसिस को इम्पेयर्ड कर देता है, जिसके कारण डेथ से पहले हमें कैडेवरिक स्पाज्म की कंडीशन देखने को मिलती है। तो इसमें स्टिमुलेशन ऑफ RIGOR MORTIS, मैंने आपको बताया इसमें हीट स्टिफनिंग जिसमें बॉडी अचानक से 65 डिग्री सेल्सियस को एक्सपोज हो जाए तो आप कह सकते हैं ना कि यहाँ पर वो प्राइमरी रिलैक्सेशन वाला जोन में नहीं जाएगा, यहाँ पर सीधे वो डीनेचुरेशन और कोआगुलेशन ऑफ प्रोटीन्स की वजह से लंबे समय तक RIGOR MORTIS की कंडीशंस आपको देखने को मिल सकती है। इसी तरीके से कोल्ड स्टिफनिंग, जहां पर अचानक से सब जीरो टेम्परेचर पे चला गया और इसके कारण टिश्यू फ्लूइड जितने भी हैं वो सारे के सारे सॉलिडिफाई हो गए, तो ये सारी चीजें होती हैं। इसके अलावा गैस शिफ्ट एक घटना होती है, कैडेवरिक स्पाज्म या फिर कैटालिप्टिक रिजिडिटी या इंस्टेंटेनियस राइगर जैसी घटनाएं जिन्हें कहते हैं, उनके बारे में हमने देखा। तो मैंने आपको बताया कोल्ड स्टिफनिंग या फिर हीट स्टिफनिंग या फिर कैडेवरिक स्पाज्म, ये एम्स में कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के रूप में पूछा गया है। इसके बाद मैंने आपको बताया सेकेंडरी रिलैक्सेशन की घटना, प्राइमरी RIGOR MORTIS और उसके बाद सेकेंडरी रिलैक्सेशन, इनके बीच में क्या डिफरेंसेस हैं वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। यहाँ पर RIGOR MORTIS काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें कौन कौन सी घटनाएं हुई उनके बारे में हम लोगों ने देखा, रूल्स ऑफ ट्वेल्व के बारे में भी डिस्कस किया।